जैसा कि आप सब जानते हैं कि हिमाचल प्रदेश में जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएँ हो रही हैं, उसमें हिमाचल प्रदेश के जो प्रश्न आते हैं उस सामान्य ज्ञान में एक विविधता देखी जा रही है, एनालिटिकल अप्रोच देखी जा रही है एग्जामिनेशंस की। इस सब बातों को ध्यान में रखते हुए TQ HIMACHAL आपके लिए एक नई सीरीज़ लेकर आया है, जिसमें एक सेशन में 10 questions, quality questions objective type करवाए जाएँगे और हो सकेगा तो इसकी पीडीएफ भी आपको उपलब्ध करवाई जाएगी। जिसमें सबसे पहला टॉपिक आज हम शुरू कर रहे हैं folk dances and drama of Himachal Pradesh. तो इसमें 10 प्रश्न आएँगे और उसके एक्सप्लेनेशन सहित उत्तर आपको साथ में दिए गए हैं। कृपया आपने सभी ने ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखना है। सबसे पहला प्रश्न है कि कुछ स्टेटमेंट्स दी हैं, इनमें से डेमन डांस जिसे हम कहते हैं, जिसे राक्षस नृत्य कहा जाता है, इस संबंध में कौन सी चीज़ जो है वो बिल्कुल सही है, कौन सा तथ्य बिल्कुल सही है। तो सबसे पहला है demon dance is also called Ghiur. दूसरा है it is done in Lahaul and Spiti area of Himachal. और तीसरा है dance form is performed with demon mask numbering two, six और 8। या चौथा ऑप्शन है नन ऑफ द अबव। तो इसका उत्तर इस प्रकार से है, इसमें कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि घ्यूर जो है वो उनके लीडर को कहा जाता है, ना कि डेमन डांस को। डेमन डांस का दूसरा नाम छाम्ब या लामा देवी डांस या डेविल डांस है और यह किन्नौर एरिया का डांस है, ना कि लाहौल स्पीति एरिया का। यह आपने ध्यान रखना है, ये किन्नौर एरिया का डांस है। और इसमें जो मास्क नंबरिंग है वो यूजुअली 3 के समूह में, 5 के समूह में, 7 के समूह में या 9 के समूह में, 3 5 7 9 के समूह में जो नृत्य लोग इसमें नृत्य करते हैं। तो ये प्रश्न नंबर 1 था। दूसरा प्रश्न, कयांग डांस, इसके बारे में इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपने बतानी है। सबसे पहला ऑप्शन है in this dance form men and women dance in circle with a deity in the centre. Men और वुमेन सर्कल में एक देवता होते हैं और उनके आसपास मेन और वुमेन सर्कल में डांस करते हैं। दूसरा, Herki dance is a type of Kayang dance which is faster in tempo on a romantic song. तीसरा, किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में किया जाता है। और चौथा, नन ऑफ the above. इन चारों स्टेटमेंट्स में से आपने ये बताना है कि इनमें से गलत कौन सा है। तो इसमें जो गलत इसका उत्तर है वो है ऑप्शन ए, In this dance form men and women dance in semi circle with musician in the centre. Kyang नृत्य में मेन और वुमेन सेमी सर्कल में नृत्य करते हैं और उनके सेंटर में एक म्यूजिशियन बैठा होता है, ना कि कोई देवता स्थापित किए जाते हैं। ये आपने ध्यान रखना है। इसके उपरांत तीसरा क्वेश्चन, इसमें से आपने ये चार आपको स्टेटमेंट्स दे रखी हैं, इसमें से आपने करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। तो सबसे पहला इसका ऑप्शन है Bakyang is a dance form performance done by women, Banyangchu is a dance form performed by men. मैं माफ़ी चाहूँगी अगर प्रोनाउंसिएशन में कुछ दिक्कत हो, क्योंकि आ, हमारी जो प्रोनाउंसिएशन है वो रीजन वाइज डिफर कर जाती है। और तीसरा है बक्यांग और Banyangchu are dance forms of Kinnaur. और चौथा है Banyangchu is a free style dance. और ई ऑप्शन है इसमें all of the above are true. इनमें से आपने सही बताना है, तो इसमें ई उत्तर जो है इसका all of the above are true. इसमें मैं आपको स्पेसिफिकली बता दूं, ऑप्शंस को जो इस तरह के प्रश्न हैं उनको साथ साथ ही आप मेमोराइज करते जाएं। Bakyang is a dance performance by women. देखिए बक्यांग और बन्यांगचू दोनों ही नृत्य किन्नौर के हैं। बक्यांग वुमेन का नृत्य है, बन्यांगचू मेन का नृत्य है, पुरुषों का नृत्य है। और बन्यांगचू इसमें बेसिकली एक फ्री स्टाइल डांस है। इसमें कोई ऐसा नहीं है कि सेमी सर्कल में डांस करेंगे या पूरे सर्कल में डांस करेंगे, तो ये आपने बात ध्यान रखनी है। Banyangchu is a male dance, Bakyang is a women dance. इसके उपरांत अगला प्रश्न शांद और शबू डांस से संबंधित है। इसमें आपने यह बताना है कि शांद और शबू डांस से संबंधित निम्नलिखित जो तथ्य हैं इनमें से कौन सा गलत है। तो सबसे पहला इसमें ऑप्शन है Shand means song of prayer for Buddha. दूसरा ऑप्शन है yellow hats sect was founded by Tsongkhapa. तीसरा ऑप्शन है Vajra Bhairav called Dorje Jigche in Tibetan is the chief protector. इनमें से और डी ऑप्शन है ऑल आर करेक्ट. तो इसका उत्तर देखते हैं, ऑल आर करेक्ट. इस प्रश्न का उत्तर है ऑल आर करेक्ट. इसको आप इनको भी तथ्य वाइज याद करें, फैक्ट वाइज याद करें। शांत क्या है, ये प्रश्न आपको पूछा जा सकता है कहीं पर भी। क्या है ये, किसके लिए गाया जाता है? It is a song of prayer for Buddha. दूसरा है येलो हैट सेक्ट, जिसकी जो स्थापना करी थी वो तासोंग खापा ने की थी। और इसके बाद है Vajra Bhairav called Dorje Chikche in Tibetan. ये तीन फैक्ट्स को आपने बिल्कुल ध्यान रखना है। इसके बाद अगला प्रश्न है Folk dance of Himachal Pradesh जितने भी हैं उनके संबंधित कुछ डांसेस से संबंधित प्रश्न यहाँ पर पूछ, कुछ तथ्य यहाँ पर दिए गए हैं, इनमें से सही कौन सा है? तो सबसे पहला है Tingar, Tali Lhamo, Yando Mando, Rekshung, Monshou are the dances of Kinnaur. दूसरा option, Jhanjar dance is performed on every festival in Chamba. तीसरा option, Japro dance is performed in Hangrang valley of Kinnaur and is done by both male and female. या चौथा ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव, उपयुक्त सभी। इन ऑप्शंस को बिल्कुल ध्यान से देखिए और कहीं पर भी आपने कंफ्यूज नहीं होना है। सबसे पहला ऑप्शन ए ऑप्शन को मैं थोड़ा सा इसमें अलग मान रही हूँ, तो लेकिन चलिए इसका आंसर देखते हैं। इसका उत्तर है ऑल ऑफ द अबव. देखिए जो ऑप्शन ए में डांसेस हैं, मुझे पूरा विश्वास है कि बी और सी तो आप सभी समझ ही गए होंगे, लेकिन ए ऑप्शन भी जो है ये भी फोक डांसेस हैं किन्नौर के। टिंगर, टालीलामो, यांदो मानो मांदो, रेक्शुंग, मोनशो। तो इन डांसेस को भी आपने बिल्कुल ध्यान से इनको पढ़ना है और इन्हें याद करना है, क्योंकि प्रश्न जो है अब काफ़ी पुराने सभी डांसेस पे तो काफ़ी बार प्रश्न हमने देख चुके हैं, हम बोर्ड में भी देख चुके हैं, कमीशन में भी देख चुके हैं और अपने ये स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में भी देख चुके हैं। तो आप इन पे ज़रूर फोकस करें जो नई जानकारी आपको मिल रही है। इसके बाद अगला प्रश्न है, कुछ तथ्य दिए गए हैं आपको, इनमें से folk dances of Himachal Pradesh के बारे में आपने बताना है कि क्या सही है। आ, पहला है Japro dance is performed in Hangrang valley of Kinnaur. दूसरा है in Dodra Kwar dance both people and gods dance to the tune of music. Dodra Kwar dance में लोग और देवता दोनों ही आपस में नृत्य करते हैं म्यूजिक की ट्यून पर। और तीसरा है Burah dance of Sirmaur is performed by a group of ten to fifteen persons. और चौथा है बुराह डांस में बलाड सॉन्ग्स, मतलब पुराने जो एक हमारे बलाड सॉन्ग्स होते थे जो वीरों से संबंधित वीर गाथाएं जो हैं वो गाई जाती हैं। जो उनके हीरोज़ थे, पास्ट हीरोज़ थे, पास्ट की जो लड़ाइयाँ थी, उनके जो सराहनीय कार्य, उनके जो हीरोइक डीड्स के लिए गाए जाते हैं। तो आपने ये बताना है कि इन चारों में से कौन सा सही है। और पांचवा ऑप्शन है all of the above are correct. तो देखिए इसका answer all of the above are correct. सभी उपरोक्त दिए गए सभी जो तथ्य हैं वो बिल्कुल सही हैं। इनको आपने ध्यान रखना है। ये बड़ी पेक्युलर एक एक लाइन से उठाए हुए क्वेश्चंस हैं, इनको आपने बड़े ध्यान से देखना है और याद करना है। Next question, Lang Derma of Himachal Pradesh एक नृत्य है, इसे आप सभी जानते होंगे। इसके बारे में गलत क्या है ये बताना है आपने। तो सबसे पहला इसमें ऑप्शन है it is called an evil king dance. दूसरा option Lang Derma was the elder brother of Ralpa Sen.
तीसरा, the evil king Lang Darma was murdered by Buddhists. और चौथा, it is not a dance drama. तो सबसे पहला ऑप्शन जो है इस पे हम चर्चा कर लेते हैं। ये एक इविल किंग डांस है। बेसिकली लांग डर्मा बड़े भाई थे रालपा सेन के, और वो बहुत ज़्यादा प्रोसिक्यूशन में, बुद्धिस्ट किलिंग, मॉन्ग किलिंग, इन कार्य में तथाकथित रूप से वो इन चीज़ों में इन्वॉल्व थे। उस चीज़ को जो है वो कर्ब करने के लिए रालपा सेन ने जो है वो इसमें बहुत उनको समझाने का प्रयास किया और इविल किंग जो लांग डर्मा हैं वो मर्डर हुए बुद्धिस्ट्स के हाथों। एक बुद्धिस्ट थे, उन्होंने उनका, उनको उनको अपने इस उससे मुक्त किया और तब जाकर कहीं प्रोसिक्यूशन रुका इन सभी जो किलिंग्स का और इस डिस्ट्रक्शन का। तो ये जो है, ये एक बेसिकली एक तथाकथित रूप से ये चीज़ें जो हमारे सामने आई हैं। तो लांग डर्मा एक ऐसा नृत्य है। और चौथा इसमें ऑप्शन दिया गया है कि डांस ड्रामा नहीं है ये, तो हमें बताना इन चारों ऑप्शंस में से गलत क्या है। तो इसमें गलत है Lang Darma is a dance drama. उपरोक्त दिए गए तीन जो तथ्य हैं वो बिल्कुल सही हैं, चौथा तथ्य इसमें गलत है। अगला प्रश्न, झूरी गी और रासा डांसेस जो हिमाचल प्रदेश के फोक डांसेस हैं, इसमें इसके बारे में सबसे गलत ऑप्शन, सॉरी सबसे सही उत्तर क्या है? तो सबसे पहला है गी डांस जो है वो क्वेश्चंस और आंसर्स की फॉर्म में होता है, म्यूजिकल टोन पे, आ, मतलब गाना गाते हुए प्रश्न पूछा जाता है और उसका उत्तर भी म्यूजिकल टोन में ही दिया जाता है। और दूसरा इसका ऑप्शन है, इसमें से सही देखना है आपने सही कौन सा है। झूरी गी और रासा डांस जो है वो सिरमौर और एडजॉइनिंग एरियाज में किए जाते हैं। सी है इसमें ऑप्शन, दोनों उपरोक्त जो दिए गए हैं वो सही हैं, और डी ऑप्शन है दोनों ही गलत हैं। तो आपने इसका उत्तर सोचना है। इसका उत्तर है both of the above are correct. Gi question answer form में होता है, झूरी गी रासा डांस सिरमौर और एडजॉइनिंग एरिया में किए जाते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर नौ है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपने इसमें से देखना है। स्वांग टेगी डांस जो है वो दिवाली के टाइम किया जाता है, पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन है धारवेड़ी और ड्रौंडी डांस जो है ये रिलीजियस डांसेस हैं। तीसरा ऑप्शन है Dhadher dance is an armoury dance basically, और चौथा है नन ऑफ the above. इसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट को आपने अलग करना है, तो इसका उत्तर है कि इनमें से कोई भी इनकरेक्ट नहीं है, तीनों की तीनों ऑप्शन सही दी गई हैं। देखिए स्वांग टेगी डांस जो है वो दिवाली के दौरान ही किया जाता है, इसको आप बिल्कुल ध्यान रखें इस तथ्य को। दूसरा, धारवेड़ी और ड्रौंडी डांसेस रिलीजियस डांसेस हैं, ये धार्मिक नृत्य हैं। तीसरा, Dhadher dance is an armoury dance basically. ये एक आर्म मतलब जैसे आर्म्स लेकर पुराने ज़माने में एक दूसरे पर दोनों जो हैं ओपोनेंट्स एक दूसरे पर हमला बोलते थे, भाला, तीर इत्यादि के साथ, उसी तरह से इस उसमें भी ये भी एक नृत्य का फॉर्म है, इसलिए इसे आर्मरी डांस कहा जाता है बेसिकली। तो ये आपने ध्यान रखना है कि ढढेर डांस जो है वो आर्मरी डांस है, धारवेड़ी और ड्रौंडी रिलीजियस डांसेस है। प्रश्न आज के समय का जो सिनेरियो है उसमें उसको और जो पेपर पिछले हुए हैं उनको देखकर लग रहा है कि हिमाचल प्रदेश के किसी भी पार्ट से किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछा जा सकता है, तो आपने हर प्रकार से तैयारी रखनी है। इसके बाद दसवां क्वेश्चन हमारे पास आज के सेशन का आखिरी क्वेश्चन है कि इनको मैच करना है आपने। बांठड़ा कहाँ मनाया जाता है, झांकी और हांतेर कहाँ के नृत्य हैं, करयाला और स्वांग कहाँ मनाया जाता है और नाटी डांसेस इनमें से कौन से हैं। तो देखिए बांठड़ा जो है सबसे पहले मंडी में मनाया जाता है। दूसरा ऑप्शन इसके बाद है झांकी और हांतेर, ये डांस जो है ये चंबा के डांसेस हैं। करयाला और स्वांग को हम रिलेट कर सकते हैं बिलासपुर, सोलन और शिमला से। और इसके बाद नाटी डांसेस इनमें से कौन से हैं? देखिए बुराहा और सी आप बहुत अच्छे से जानते हैं और बहुत बार ये प्रश्न रिपीट भी हुआ है कि ये बेसिकली एक बैले डांस फॉर्म है और ओपेरा फॉर्म में है ये डांस बुराहा और सी। तो बुराहा और सी तो नाटी फॉर्म नहीं हो सकता है। इसका सही उत्तर है लाड़ी, शावनी, लिलिमा, ये नाटी डांसेस हैं। जैसा कि थोड़ा सा एक इसमें ट्रिक भी आप नीलिमा से आप लीलिमा भी बना सकते हैं, वो एक ट्रिक आपके लिए याद करने के लिए सहयोगी रहेगा। तो ये आज के सेशन के दस प्रश्न हैं। यदि आपको ये सेशन पसंद आया है तो कृपया दिए गए मेल आईडी पर अपना रिव्यू अवश्य दें और अवश्य ये बताएँ कि इसमें जो है हम अगला सेशन आपके साथ करें, जो अगला सेशन हम आपके साथ लेकर आएँ उसमें हम दस क्वेश्चंस रखें या क्वेश्चंस की संख्या बढ़ाएँ। तो इस सब इसके साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। बेस्ट ऑफ स्टडीज़, बहुत अच्छे से आप पढ़ाई कीजिए। धन्यवाद।